नमस्कार दोस्तों, आज जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, ये मैं परसों बनाना चाहता था वैसे तो, लेकिन कुछ और दूसरे तरह के वीडियो में मैं फस गया और मेरे पास वक्त नहीं मिला और ये परसों मैं इस वीडियो को बना नहीं सका। और जफरुल इसलाम जो दिल्ली अलसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं जिन्होंने कुछ बिवादास्पत बयान दिये थे शर्मनाग बयान दिये उनको जो भी कहें जितने भी लानत मालामत की जाए ऐसे बयान दिये उस पर मैं उस दिन वीडियो नहीं बना पाया कल फिर सोचता रहा फिर किसी बज़ा से नहीं बना लेकिन उसी भी कल शाम देर शाम मेरे हाथ प्रधान मंत्री को लिखी दिल्ली इन्वर्सिटी और दिल्ली के और शैक्षनिक संस्थानों के शिक्षकों प्रोफेसर्स की चिठी एक हाथ लगी कल देर रात जिसमें 179 लोगो को ने प्रधान मंत्री मोधी को चिठी लिख कर जफरुल इसलाम के खिलाफ कारवाई की मांग की है और कहा है इनका उस पद पर बने रहना दिल्ली अल्वसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के पद पर बने रहना देश के खिलाफ है देशित में नहीं है इसलिए ने तत्का तो आज मुझे लगा कि अपनी बात कहनी चाहिए ताकिस सानद रहे और बहुत सारे आप में से ऐसे लोग जो ट्रोल करने लगते हैं कि आप इस पर बोले तो उस पर क्यो नहीं बोले बीजेपी विधायक पर बोले तो जफरुल इसलाम पर क्यो नहीं बोले आपने सुरेश की तस्वीर भी डालूंगा अभी तो आप यहीं पूछेंगे जफरुल इसलाम पर आप चूप क्यों थे मैं चूप नहीं रहता और किसी की परवाह नहीं करता हूं वक्त की बात है मैं कोई टेलिविजन चैनल नहीं चला रहा हूं कि 70 वीडियो बनाओं 60 विशेप को उठा चूप जैसा कि मैंने कहा ताकी संद रहे तो पहली बात जो टीचर्स की चिट्थी के कुछ हिस्से में जो खास पहलू है जो प्रधान मंतरी को लिखा गया है उस चिट्थी में उन्होंने यही कहा है प्रधान मंतरी मोधी को जितनी बातें जफरुल इसलाम ने अपने Facebook पोस्ट में कही थी जिसमें जलजले की धमकी थी कुवायत का जिक्र करते हुए मुसल्मानों को एक तरह से उक्साने की बात थी या ये थी कि भारत में जलजला आ जाएगा तो इसका क्या मतलब है जाकिर नायक का क्यों नाम लिया और ऐसी तमाम चीज़ें और ये किस तरह की धमकी दे रहें जफरूल इसलाम इन सवालों के साथ प्रधान मंत्री मोधी को चिठी लिखकर और कहा गया इन्हें तत्काल हटाए जिन शिक्षकों ने चिठी लिखी है उसमें 179 शिक्षक हैं डिल्ली विश्विद्याले के अलग-अलग कॉलेजेश के और कुछ अलग शै प्रधान मंत्री मोधी को और हटाने की बात यह मैं पहले भी का चुका अब सवाल उठता है जफरूल इसलाम ने कहा क्या था और क्या उनको हटाया जाना चाहिए या नहीं इन सवालों पर आगे उसके पहले कि इसमें कोई शक्त नहीं है कि जफरूल इसलाम ने जो लिखा फेस्बूक पर नहायत अपत्ती जनक है एतराज वाली बात है और यकीनन उनके खिलाफ कारवाई होनी चाहिए और अगर दिल दिल्ली सरकार या फैसला करती क्योंकि माफी नामे से बहुत सारी चीज़ा खत्म होती है लेकिन उन्होंने माफी नहीं मांगी तो दिल्ली सरकार या एलजी चाहे कारवाई करें फायार करें मैं उस हर फैसले का समर्थन करूँगा ये भी हुआ है कि कल दिल्ली बीजेपी क कुछ नेता, नेताओं का प्रतिनिधि मंडल जो इनसे लजी से मिलने गए थे और लजी से मिलकर उन्होंने फायार धर्ज करने की मांग की है और उन्हें पत से हटाने की मांग की है और चिठी का जिकरतों मैं करी रहा हूँ मैं इन सारी मांगों का समर्थन करता हूँ कि ये सब कुछ होना चाहिए क्योंकि जफरूल इसलाम ने जो फेस्बूक पर लिखा जिसमें उन्होंने साफ साफ लिखा एक तरह से बहुत सारे लोगों को पता होगा लेकिन मैं फिर रिपीट कर दूँ और उसके बाद मैं बात आगे बताऊंगा कि जब कारवाई हो तो सब पर हो सारे काइदे कानून बराबर हो समवैधानिक पदों पर बैठे हर आदमी के लिए बराबर हो ऐसा नहीं हो कि जफरूल इसलाम बोले तो कारवाई हो और तथागत रोय जो निगाले में गवर्नर हैं बीजेपी के कारिकरत हैं RSS के स्वेम सेवक हैं वो कुछ भी लिखें जहरीली बात तो उन पर कोई बात नहीं यह भी बात बता हो रहा क्योंकि और इसमें आपको कुछ लोगों का अक्रोस हो जाएगा लेकिन सही बात है होना चाहिए तो संतुलन होना चाहिए सब के लिए कारवाई हो और ऐसे ल जो मैं पहले का चुका हूँ कि जितनी लानत मलामत की जाए कम है उन्होंने कुवैत का शुक्रिया अदा किया जिसके बारे में कहा जा रहा है जो बहुत सारे फरजी ट्वीटर हैंडल से ट्वीटर आ रहे हैं और उसके हवाले से शुक्रिया अदा किया चलिए वो शुक्र थारसे उन्होंने एक तो जाकिर हुसेन को हीरो की तरफ पेंट करना मुझे इतराज है क्यूँकि जाकिर खिलाब भारत सरकार कई मामलों में उनके खिलाब मनी लॉंढरिंग से लेंकर बाकी मामलों उनके कि आप मुकादमे दर्ज है जब तक क्लिंच इट नहीं है तब तक जाकिर हुसेन को हीरो वर्षिप की तरह जाकिर हुसेन की बात कर रहे हैं तो उस पर यतराज का किसी को हाग है उसके बाद असली बात जो उन्होंने कहा है कटर सोच वालों भारतिये धमकी दे रहे हैं तरह से चेताब नहीं दे रहे हैं जफरोल इसलाम ट्विटर पर फेस्बूक पर लिखा है पोस्ट आप देख रहे होंगे साइड में कि कटर सोच वाले लोग सुलो भारतिये मुसल्मानों ने आज अगर अरब और मुसलिम देशों से तुम्हारी नफरत भरी मुहिम लिंचि और ऐसी हर्कतों की शिकायत कर दी तो ऐसे कटर लोगों को जलजला का सामना करना पड़ेगा एवलांच लिखा है जिसका मतलब होता है अर्थक्वेक, जलजला, तवाही, तो तवाही का सामना करना पड़ेगा ये आप लिख रहे हैं डिली अल्व संख्यक आयोग के अध्यक्ष है और लिखते हुए इस तरह से धमकी दे रहे हैं कि सुलो देश में ऐसे लोगों अगर हमने अरब मुल्क इसलामिक देशों से शिकायत कर दी और उन्होंने इन शिकायतों का कॉगनिजेंस लिया तो जल जल साथ का आ जाएगा नहायद आप पत्ति जनक हैं आपको अगर शिकायत है इस देश में इस देश के समिधान इस जैस के कानून इस देश की परीधी मेरा आकर जो मर्ज़ि करियें लेकिन ये धहमकी कि अरब देशों के लोग आ जाएंगे और जल जला आ जाएगा अरप देशों से समर्थन मिल जाएगा उसे जल जला जाएगा इसकी निंदा कि जानी चाहिए और मुझे लगता है मैंने कई लोगों से आ सुबह भी बात की ऐसा समझदार आदमी कोई ऐसा नहीं है जो इसकी लानत मलामत ना करता हो आप में से अगर बहुत सारे मुस्लिम लोग हैं जिनें लगता होगा किनें क्या गलत है तो जरा ठंडे दिमाग से सोचिएगा जफरुल इसलाम का ये बयान हर हाल में ये उनका जो ट्वीटर पर या फेस्बूक पर लिखा गया हर हाल में निंदनी है क्योंकि आप भारत की चोहदी में भारत की सारहद में राकर आप धमके और चेताबनी ऐसे मत दीजिए कि मुस्लिम देशों से शिकायत हमने कर दी तो जलजला आ जाएगा भारत इतना कमजोर नहीं है कि कुबायत और अरब देशों के लोग कुछ नाराज हो गए या वहां के शेक नाराज हो गए तो भारत में जलजला आ जाएगा ये मुल्क 135 करोर की आवादी वाला ये मुल्क इतना कमजोर नहीं है कि कोई दूसरा मुलक हमारे देश में जल जला ला दे एक बात हमारे देश में या जो भी जिन के लिए भी का गए दूसरी बात मैं बार बार कई वीडियो में का चुका हूँ कि यहां से भी जो लोग जहरीलों लोग जो मिडलिस्ट में रहा रहा है दुबाई मेरा रहा है, युएई मेरा रहा है, कुबैट मेरा रहा है, बाहरीन मेरा रहा है, साउधी अरब मेरा रहा है, यमन मेरा रहा है, ओमान मेरा रहा है, कहीं भी रहा है, वो लोग भी अगर वहां पर नफरत फैला रहे हैं, इसलाम को गाली दे रहे हैं, उन्हीं के मु बात करूंगा रिपीट होगा वो गलत कर रहें लेकिन एक गलत का ुपी अभीर के जाए। अक्षब में माफिय उनको मागनी चाहिए और नहीं तो जो कारवाई सरकार को करनाय करें लेकिन अब यहां से हमारी दूसरी बात शुरू होती है कि कब से और क्यों हो रहा है क्यों ऐसा होता है कि मेघाले में बैठे राज्यपाल तथागत रोय नाम है उनका उन्होंने अपन क्यों ऐसा होता है कि तथागत रोय कुछ ऐसी बात करते हैं जो अब्जेक्शनबल है तथागत रोय के दो-तिन बयान सुनाता हूँ इसलिए कि इन सब के खिलाप कभी कारवाई नहीं हुई अगर कारवाई तथागत रोय के खिलाप हो गई होती अगर राश्टपती ने ही क्या तो ये जो टीचर हैं 179 लोग सही लिखा इनोंने हैं लेकिन क्या इनका गुस्सा आक्रोस इन सब चीजों पर नहीं आता है जो देश में बाकी चीज़ें हो रही है सब पर बात करिए तथागत रॉय वापस लोटते हैं तथागत रॉय सहब ने विवादास पर बयान जो सबसे विवादास पर हुआ था जिसमें उन्होंने फर्मरी 2019 में लिखा था और माफी भी नहीं मांगे इसके लिए इस बयान में उन्होंने कहा था कि भारतिये सेना के एक रिटायर करनल ने अपील की है इंग्लिश मैं उसका हिंदी तर्जुमा कर रहा हूं इंग्लिश एंपोरियम कश्मीरी ट्रेडर से हर सर्दी के मौसम में आने वाले समान ना खरीदें कश्मीर की हर चीज का बहिशकार करें मैं इससे सहमती जताता हूं गवर्नर लिख रहे हैं कि कश्मीर के हर समान का बहिशकार करें मैं इससे सहमती जताता हूं अपील भले मेजर सेना के रिटायर करनल की तरफ से सामती गवर्नर जता रहे कश्मीर में 70 लाख आवादी है कश्मीरियों की आप उनको सजा दोगे अगर आपके विचार कुछ और हैं नहीं मिलते हैं तो हर सामान का वहिशकार करो एक तरफ भारत सरकार कश्मीर को लेकर दुनिया भर पॉलिसी की बात करती रही है ठीक है उसके बाद 370 और बाकी विवाद अपनी जगह है उस पर कभी और लेकिन आप कह रहे हो कि उनके सामान का वहिशकार करो आप उसी अटल विहारी वाजपई की पार्टी के सदस रहे हैं जो वाजपई क्या कहते रहे हैं आपको कश्मीर को लेकर पता है इ क्योंकि उनको अपदेश्दरों ही मानते हैं लेकिन बहुत सारे लोग हजारों लोग जब लिखते हैं तो गवर्णर साब वापस आते हैं ट्विटर पर और वापस आकर फिर जो अपना बयान देते हैं उस बयान की फिर से तस्दिग करते हुए वो कहते हैं कि मैंने कुछ गलत नहीं कहा है, मैंने करनल साब के सुझाओ का समर्थन किया है, और ये नॉन वाइलेंट रियक्शन है, इसमें गलत क्या है, ये गवर्नर साब का है, ये नॉन वाइलेंट रियक्शन है, कि कश्मीरियों का बहिशकार कर दो इसमें गलत क्या है, और कुछ नहीं होता गवर् पर न रहें दूसरा बैयार उनका फिर है जब CA के खिलाब प्रदर्शन चल रहा था इतने नाराज हुए कि उन्होंने फिर लिखा कि विवाद के मौजूदा माहौल में दो बातों को कभी नहीं भूलना चाहिए हिंदी तर्जुमा कर रहा हूं इंग्लिश में ट्वीटर पर आप देख रहे होंगे। पहला देश के को धर्म के नाम पर विवाजित किया गया था, दूसरा लोक्तंत्र अनिवार रूप से विवाजन कारी है, अगर आप यह नहीं चाहते तो उत्तर पूरिया चले जाए, नौर्थ कोरिया चले जाए, यह देश इनकी जागीर है, इनक किसी ने इनको पट्टे पर लिखके तथागत रॉय आया, ऐसे लोगों को दे दिया, हिंदुत्यमादी लोगों को, कि इनकी जागीर में इनसे इजाजत, इनकी सहमती और इनके विचारों के साथ चलिये, विरोध मत जताईये, नहीं तो नौर्थ कोरिया जाई, ये तथागत होकर राजनितिक तोर पर बयान देते हैं, तो आप उस सम्मान को खोते खुद हैं, गवर्नर की एक मरियादा होती है, समवैधानिक पद पर मैठे आदमी की एक मरियादा होती है, चाहे राष्टपती हो, गवर्नर हो, या और भी ऐसे पदों पर तमाम लोगों, तो जब होती हैं, और उसके बाद क्या कारवाई होती है, तथागत रॉय पर कोई कारवाई नहीं हो, बलकि दिल्चस्प बात बताओ, TV9 भारत वर्ष का मैं कंसर्टिंग एडिटर था, और जब लॉंच हो रहा था, जिसमें विवादास पद बहुत सारी चीकें होई थी, जिसमें मंत्री मोधी भी आये थे, उसमें राजनास सिंग ग्रे मंत्री से मैंने खुछ सवाल पूछा था, कि क्या तथागत रॉय ने ऐसा बयान दिया, ग्रे मंत्राले के रेकमेंडीशन पे ही गवर्नर बनते हैं, तो क्या आपने कुछ पूछा उन से, तो उन्होंने टालमटोल क करके सवाल का जबाब दे दिया, क्या बात हुई है, कुछ है साथ टालमटोल किया, सवाल उठता है, जब ऐसे बयान आप देते हैं, गवर्नर होकर, और उस से में कुछ लोगों ने सम्मिधान का हवाला दे कर कहा भी, कि गवर्नर जब शपत लेता है, आर्टिकल 159 के तहत, उस शपत का तथागत रवाई ने उलंगन किया, और वो करते रहें, है विच्वल ओफिंडर हैं, है विच्वल बयान बाज हैं, लेकिन कारवाई नहीं, तो ऐसे बयानों की लंबे लिस्ट है, इनफेक्ट उनका आप ट्विटर हैंडल भी देखेंगे, अभी मैं देखता ह तो आपको लगेगा नहीं कि ये ये ट्विटर हैंडल किसी गवर्नर का है, या किसी पार्टी कार्य करता का है, बहुत सारे लोग आज मेरे इस वीडियो से भी हो सकता है, नाराज हो जाएं, मैं दोनों पक्ष की बात करता हूँ, कि अगर आपको इतराज है, जफरुल इसल जैसे थोड़ी अस्वस्था के बज़े से कल मेंने कोई वीडियो ही नहीं बनाया, तो मैं कल भी बेचेन रहा, लेकिन कुछ अस्वस्था और में वीडियो नहीं बना पाया, देर रात कल फिर मुझे चिट्थी मिली, तो सोच के बैठा था क्या आज करूँआ, तथागत र गवर्नर इनके लिए ऐसे भी लिस्ट प्रोफाइल है, बाकी इंपोर्टेंट है कि राइट विंग हिंदू, सोचियो पॉलिटिकल ठिंकर और राइटर हैं, ये अपना परचे खुद लिख रहे हैं, तो एक समवैदानिक पद पे बैठे शक्स, अगर ऐसा परचे लिखते हैं, तो आप अपने विचार, अपना दाइरा, अपनी सोच की परिधी और किसी के प्रती क्या नजरिया रखेंगे, ये सब कुछ आपने पहले ही लिख दिया, मेरे क्याल से इससे उनको भी बचना चाहिए, अगर गवर्नर हैं, तो हर आदमी एक विचार के साथ होता है, व होना चाहिए, क्योंकि जो सुप्रिम कोट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, वो भी किसी को वोट देते होंगे, जो जजजज हैं, वो भी किसी को वोट देते होंगे, जो चीफ एलक्शन कमिशनर हैं, वो भी किसी को वोट देते होंगे, लेकिन उस वोट और विचार के हिसाब से वो कारी करेंगे तो गलत होगा तो मेरा सिर्फ इतना काना है अब बात आती है तथागत राय के बाकी बयानों के अलावा वापस लोड़ते हैं कि मैं तो उमीद करता हूं अभी भी मैं देख रहा था कि कैसे जो जफरुल इसलाम है इनको हटाया जा सकता है तो जो ड LG चाहें तो हटाने की कारवाई शुरू हो सकती है सवाल उठता है दिल्ली सरकार या अरविन केजरिवाल ने इस पर कोई प्रतिक्रिया दी शायद नहीं दी मैंने बहुत जादा इस पर रिसर्च नहीं किया लगिन शायद नहीं दी मैं मानता हूं कि उनके खिलाप करिए आप बीजेपी के उन दो विधायकों के खिलाब पुरंद फायार दर्ज करिए जिन दो विधायकों ने उत्तर प्रदेश में सुरेश तिवारी और ब्रजभूशन राजपूत ने खुले आम जो कहा है जिसका वीडियो मैं दिखा चुका हूँ एक सब्जी वाले को करवाई हो गई तो झार्यए तो सिलेक्टिव सब कि खिलाब करिए ये य togetherıl वी गलत तो में homeless इतना काना है आप कह सकते हैं कि मैं संतुलन करूं ने Off and about करते हैं अगर आप तरफा करते हैं अगर आप चिथि लिखते हैं अच्छी बात है आपको लिखनी चाहिए और आप सब मांग करते हैं इनको हटाने की मैं उस मांग में आपके साथ हूँ लेकिन मैं उन सारी चीजों में भी मांग करता हूँ जहां बाकी बहुत सारे लोग कर रहे हैं वहाँ आप साथ नहीं है वहाँ आप अलग है वहाँ चुप हैं वहाँ संडाटे में नफ्रत फैलाने वाली जो प्रविर्ती है हर ऐसी प्रविर्ति पर चोट होनी चाहिए और उनके खिलाफ कारवाई हो यहीर समभिधान का दाइरा जो भी इजाजत देता है जैसे बी देता है उन सब चीजों को exercise किया जाना चाहिए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हुए मैं फिर कहूंगा कि जो शिक्षकों ने चिट्थी लिखी है वो सही है उस चिट्थी के साथ हूँ लेकिन इस चिट्थी में बात अधूरी है क्योंकि इस चिट्थी में जो शुरू का जो इंट्रो है प जाषि फिज्थी हिंदूों की बात करते हैं देश सौ फिज्थी लोगों का है जिसमें 135 करोर की आवादी रहती है और उस देश में हिंदू, मुसल्मान, सिख, हिसाई सब रहते हैं जो भी यहां के नागरिक है चाहे वो दो फिजदी हो, चाहे चार फिजदी हो, चाहे पार्सी हो, चाहे इसाई हो, चाहे सिक्क हो, चाहे मुसलिम हो, हर आदमी का समवैधनिक अधिकार उतना ही सम्विधान उसको देता है, जितना किसी हिंदू को देता है, जितना किसी मुसलमान को भी वही अधिकार है, जो किसी हिंदू का है, यही अंबेटकर का संभिधान है, और यही प्रदान मंत्री बाचीत में कम से कम कहते हैं सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास, तो सबके विश्वास के साथ सबके खिलाब कारवाई हो जो लोग इस तरह की बात करते ह शुरु आत कर लीजे जफरु एसलम से और कुछ बैगडेट में चला जाएए सब के खिलाव जो कम से कम दो विधायकों के खिलाव F.I.R कर दो विधायक यूपी में वीजेपी के खिलाव F.I.R कर ये वहां से शुरू करिए और बैगडेटमें जाएए और देश में संकेत और संदेश देदीजे कि जो भी ऐसी संप्रदाइकता वाली बात करेगा, किसी भी पद पर बैट कर नफरत फैलाने की बात करेगा, भारत की छवी खराब करने वाली बात करेगा, उसके खिलाब करवाई है। वो ये कहेंगे कि जफर लिस्लाम पर तो बोले, आप तथागत रॉइप भी बोल गए, आप बीजेपी को भी क्यों सामिल करें, हाजी, सब को सामिल करो, ऐसा नहीं हो सकता, सलेक्टिव आप हैं, मैं तो करो दोनों गलत है, आप कहोने दोनों गलत है, दोनों के खिलाब करवा आप नहीं करोगे, नहीं करोगे, तो तैय करो कौन सालेक्टिव है, चलिए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हुए, आप सबका एक बार फिर से, आखिर में नमस्कार, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, लोगों तक शेर करें, और आज कोशिस करूँगा कुछ और वीडिय के लिए कुछ और वीडियो बनाने की कोशिस करूँगा, फिलाल नमस्कार.